परिचय। बच्चों, ये एक गिलास है जो आधा पानी से भरा हुआ है। हम गिलास की धारिता या पानी का आयतन आसानी से ज्ञात कर सकते हैं।
सर, आयतन से आपका क्या अर्थ है?
यदि कोई वस्तु ठोस है तो उस वस्तु द्वारा घेरे गए स्थान को मापा जा सकता है और उस माप को वस्तु का आयतन कहते हैं। तो आओ आज मैं तुम्हें आयतन के बारे में बताता हूं। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। घन और घनाभ का आयतन ज्ञात करना, बेलन का आयतन ज्ञात करना, लंब वृत्तीय शंकु का आयतन ज्ञात करना, गोले और अर्धगोले के आयतन की गणना करना, आयतन से संबंधित उदाहरणों को हल करना। परिभाषा। आयतन किसी द्रव, ठोस या गैस द्वारा घेरी गई त्रिविमीय जगह की मात्रा को आयतन कहते हैं। आयतन को व्यक्त करने के सामान्य मात्रक लीटर, घन मीटर, गैलन, मिलीलीटर, छोटा चम्मच और आउंस होते हैं। धारिता। किसी भी वस्तु की अधिकतम धारण क्षमता को उसकी धारिता कहते हैं। उदाहरण के लिए इस बाल्टी की धारिता 9 लीटर है, या हम कह सकते हैं कि किसी वस्तु का आयतन उस वस्तु द्वारा घेरे गए स्थान की माप और किसी वस्तु की धारिता उस वस्तु के अभ्यंतर में भरे जा सकने वाले वस्तु का आयतन है। घनाभ का आयतन। एक घनाभ एक त्रिविमीय आकार होता है, अतः आयतन ज्ञात करने के लिए हमें तीन मापें ज्ञात होनी चाहिए। इस आकार को देखिए, यहां तीन भिन्न मापें हैं, ऊंचाई, चौड़ाई और लंबाई। आयतन निम्नलिखित सूत्र की सहायता से ज्ञात किया जाता है: ऊंचाई गुणा चौड़ाई गुणा लंबाई, जिसे संक्षिप्त रूप से इस प्रकार लिख सकते हैं, V बराबर H गुणा W गुणा L, या ज्यादा सरल रूप में इस प्रकार लिखते हैं, V बराबर L W H। घन का आयतन।
चूँकि घन के सभी किनारे समान लंबाई के होते हैं, इसलिए हमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई में भेद करने की कोई आवश्यकता नहीं है। घन के आयतन का निश्चय घन के तीनों किनारों की लंबाई के गुणन करके किया जाता है। मान लीजिए कि ए घन के किनारे की लंबाई है तो आयतन का सूत्र इस प्रकार परिभाषित है। V बराबर A गुणा A गुणा A। इस सूत्र को इस रूप में भी लिख सकते हैं। उदाहरण, आइए घनाभ के आयतन को ज्ञात करने के लिए एक उदाहरण हल करें। इस चिप्स के पैकेट को देखो। इसकी लंबाई 20 सेंटीमीटर है, चौड़ाई 8 सेंटीमीटर है और ऊंचाई 30 सेंटीमीटर है। हमें इसका आयतन ज्ञात करना है। हमें मालूम है कि घनाभ का आयतन ऊंचाई गुणा चौड़ाई गुणा लंबाई होता है, इसलिए इस खाद्य पैकेट का आयतन बराबर L गुणा W गुणा H, जो कि 20 गुणा 8 गुणा 30 के बराबर है और ये 4800 घन सेंटीमीटर के बराबर है। आइए अब घन का आयतन जानने के लिए एक उदाहरण हल करें। एक घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल चौवन वर्ग सेंटीमीटर है, तो घन का आयतन क्या होगा? हल, घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल है एस ए बराबर छह ए वर्ग, अतः ए वर्ग बराबर एस ए बटे छह बराबर चौवन बटे छह बराबर नौ और ए बराबर तीन सेंटीमीटर। हम जानते हैं कि घन का आयतन होता है V बराबर ए घन, इसलिए ये हुआ तीन घन या V बराबर सत्ताईस घन सेंटीमीटर। बेलन का आयतन। एक बेलन का निर्माण दो वृत्तों और एक आयत के प्रयोग से किया जा सकता है। बेलन का आयतन वृत्त के व्यास से सीधा संबंधित होता है। बेलन का आयतन इसके वृत्तीय आधार के क्षेत्रफल को इसकी ऊंचाई से गुणा करके ज्ञात किया जाता है। इसका अर्थ है कि बेलन का आयतन बराबर वृत्तीय आधार का क्षेत्रफल गुणा ऊंचाई। बेलन के आयतन के उदाहरण। यदि एक बेलनाकार टैंक की धारिता 1848 घन मीटर है और इसके आधार का व्यास 14 मीटर है, तो टैंक की गहराई ज्ञात कीजिए। मान लीजिए कि टैंक की गहराई h मीटर है, तब आयतन होगा V बराबर पाई गुणा आर वर्ग गुणा h।
या h बराबर v बटे पाई गुणा r वर्ग, जिसका अर्थ है h बराबर 12 मीटर। अतः टैंक की गहराई 12 मीटर है। लंबवृत्तीय शंकु का आयतन। प्रत्येक शंकु का एक आयतन होता है, जो समान आधार और ऊंचाई के बेलन के आयतन का एक तिहाई होता है। शंकु का आयतन ज्ञात करने के लिए हम वही सूत्र लगाएँगे जो कि हमने बेलन के लिए लगाया था और उसे तीन से भाग कर देंगे। आधार b और ऊंचाई h के शंकु के आयतन का सूत्र है आयतन बराबर एक बटे तीन आधार का क्षेत्रफल गुणा ऊंचाई, या v बराबर r वर्ग पाई h बटे तीन या एक बटे तीन पाई r वर्ग h। लंब वृत्तीय बेलन के आयतन का उदाहरण। आइए एक उदाहरण हल करें। एक शंकु का आयतन ज्ञात करें जिसके आधार की त्रिज्या 2.1 सेंटीमीटर और ऊंचाई 6 सेंटीमीटर है। पाई बराबर बाईस बटे सात का प्रयोग करें। हल। हम जानते हैं कि शंकु का आयतन एक बटे तीन पाई आर वर्ग एच होता है, इसलिए v बराबर एक बटे तीन गुणे बाईस बटे सात गुणे दो दशमलव एक वर्ग गुणा छह है, जो कि सत्ताईस दशमलव बहत्तर घन सेंटीमीटर के बराबर है। गोले का आयतन। गोला त्रिविमीय एक पूर्णता गोल ज्यामितीय पिंड होता है, जैसे कि एक गोल गेंद का आकार। गोले का आयतन होता है चार बटे तीन पाई आर घन, जहाँ आर गोले की त्रिज्या होती है। एक अर्धगोला गोले का ठीक आधा होता है और इसका आयतन गोले के आयतन के आधा होता है। अर्धगोले का आयतन दो बटे तीन पाई आर घन है, जहाँ आर त्रिज्या है। गोले के आयतन का उदाहरण। आइए गोले के आयतन की गणना करने के लिए एक उदाहरण हल करें। 21.6 सेंटीमीटर त्रिज्या के गोले का आयतन ज्ञात कीजिए। हल। वांछित आयतन चार बटे तीन पाई आर घन है, जिसे हल करने पर हमें चार दो दो तीन शून्य दशमलव तीन चार घन सेंटीमीटर प्राप्त होता है। अर्ध गोले के आयतन का उदाहरण।
एक अर्धगोलाकार कटोरे की त्रिज्या तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। इसमें रखे जाने वाले पानी का आयतन कितना होगा? हल। पानी का आयतन जो कटोरे में रखा जा सकता है दो बटे तीन पाई आर घन है, जो कि गणना करने पर नवासी दशमलव आठ सेंटीमीटर घन प्राप्त होता है। क्या आप जानते हैं? आयतन के सूत्र की खोज की सहायता से गहरे कुओं और समुद्र तल की माप संभव हुई। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। इस पाठ में आपने निम्नलिखित बिंदुओं का अध्ययन किया है। घनाभ का आयतन L गुणा B गुणा H होता है। घन का आयतन A घन होता है। बेलन का आयतन पाई आर वर्ग एच होता है। शंकु का आयतन एक बटे तीन पाई आर वर्ग एच होता है। आर त्रिज्या के गोले का आयतन चार बटे तीन पाई आर घन होता है। और।